अब देश के कारोबारियों का भरोसा अर्थे विवस्ता में तेजी से बढ़ता जा रहा है। उद्योग चैंबर फिक्की ने अपने बिजनस कॉन्फिडेंस सर्वे में हुई तेजी के आधार पर ये दावा किया है। इस सर्वे के मुताबिक अब देश के कारोबारियों को विक्री और निवेश बढने का पूरा भरोसा है ज्यादा भरोसा है कोरोना के मामले घटने और आर्थिक गतिविडियो में तेजी आने से देश के कारोबारी जगत का भरोसा अब पढ़ने लगा है ये दावा किया गया है Industry Chamber फिक्की के एक सर्वे में फिक्की के नए Business Confidence सर्वे ने भारतिय कंपनियों के भरोसुई में बढ़ोत्री होने का दावा किया है इस सर्वे के मुताबिक फिलहाल Business Confidence Index पढ़कर 66.6 पर पहुँच गया है पिछले सर्वे के दौरान ये 63.9 पर था फिक्की के नए Business Confidence सर्वे में ये सुधार मौजूदा हालातों में हुए पोजिटिव बदलावों और उमीदों के चलते आया है पिक्की के इस Business Confidence सर्वे अप्रल 2022 में कहा गया है कि कारोबारी जगत में बढ़ा हुआ भरोसा विक्री और निवेश में हुए जाफे की वज़ा से आया है रिपोर्ट के मुताबिक 62 पीज़दी कारोबारीयों ने कहा है कि वो आने वाले समय में बिक्री बढ़ने को लेकर भरोसे बन है जबकि पिछले सर्वे में केवल 50 पीज़दी कारोबारीयों को बिक्री बढ़ने का यकीन था दरसल किसी भी कारोबारी के भरोसे में बढ़ोत्री की बड़ी वजा डिमांड में इजाफा होता है यही वो कारण है जो सर्वे में कारोबारीयों के भरोसे में बढ़ोत्री का संकेत है सर्वे के नतीजों के मुताबिक डिमांड में सोधार देखा जा रहा है और इस बार 46% करोबारियों ने कम डिमांड को बिकरी में ब्रेकर बताया है जबकि पिछले दौर के सर्वे में ऐसा कहने वाले लोग 60% और पिछले साल ऐसा कहने वाले लोग 70% थे सर्वे में हिस्सा लेने वाली कंपनियों के निवेश आउटलुक में भी सुधार हुआ है ताजा सर्वे में 50 फीजदी से ज्यादा कारोबारियों ने ज्यादा निवेश की उमीद जताई है जबकि पिछले सर्वे में 40 फीजदी कारोबारियों को ही ज्यादा निवेश की उमीद थी वहीं शम्ता के इस्तमाल को लेकर भी भरोसे में बढ़ोतरी दिखाई दी है ताजा सर्वे में 45 फीजदी से ज्यादा कारोबारियों ने 75 फीजदी से ज्यादा शम्ता इस्तमाल की उमीद जताई है जबकि पिछले सर्वे में 30 फीजदी कारोबारियों को ही 75 फीजदी से ज्यादा शम्ता इस्तमाल की उमीद थी आलगे रिपोर्ट में ये भी कहा गया है कि मौजूदा जियो पॉलिटिकल टेंशन के बीच कच्चे माल की कीमतों में बढ़ोत्री, मुनाफे और निर्यात पर आने वाले दिनों में दबाव बना सकती है फिकी के सर्वे में एक करोड रुपे से ग्यारा हजार करोड के टर्नोवर वाली और अलग-अलग सेक्टर्स की करीब 165 कंपनियों से पृतिक्रियाय ली गई है बीरो रिपोर्ट आज तब